आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम है सिद्धान तक नहीं हो तरी स्टेडी गलोस पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों चाइना ने एक बहुती एक ऐसी हरकत की है करी रहा है सैटलाइट इमिजेस सामने आई यह जिससे यह पता चला है कि च इगली ऑक्यूपाइड रिजन कश्मीर में इस रोड को बनाया गया है देखिए 1947 में पाकिस्तान ने कश्मीर को ऑक्यूपाइड किया पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो की भारत का एरिया है पूरा अब उसके 15 साल बाद 1962 में 10 अक्टूबर से लेकर 20 नवेंबर तक वैसे असली लड़ाई खाली दो हफते तक चली थी चीन और पाकिस्तान ने एक नापाक प्लैन मनाया खर बाद में बनाया वो लेकिन चीन ने भारत को हरा दिया और हमारा अकसाई चिन एरिया जो है वो चाइना के पास चला गया ठीक है अब एक साल बाद पाकिस्तान को दिया एज गिफ्ट की गिफ्ट है तुम रखो इसको जो की भारत का जो की लगी लग के पाइट है अब यहां पे ही चाइना ने जो एक है पूरी रोड बना ली है अब यह रोड बड़ी डेंजरस है क्योंकि यह आपके जिंजियांग प्रोविन से जाके मिलते हैं भारत के बॉर्डर पे है सबसे बड़ी बात यह है आइटिकल 6 ऑफ दी 1963 जो बॉर्डर एग्रीमेंट चाइन और पाकिस्तान में साइन हुआ तो उसमें यही था कि आप इसमें कोई डेवलप्मेंट नहीं करेंगे आप इसमें कोई तब तक डेवलप्मेंट नहीं करेंगे जब तक यह इशू सुलज नहीं जाता बट यह इशू तो सुल जाई नहीं है 2016-2017 में मैप्स में यह देखा गया कि यह जो चाइना ने रोड बनाई है बनाई है अब यह जो चाइना ने रोड बनाई भारत ने आ पत्ती जताई इसी रोड की वज़े से गल्वान क्लैशिज हुए है भारत ने बोला हम भी बनाएंगे ऐसी की तैसी हम अपने इरिया में बनाएंगे तुमने तुम्ने तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई है पूरी की पूरी दोस्तो रोड बनाई आपको बता दू कि सीजा जिंजैंग प्रोविंस थे यह कलेक्ट होती है अब काजगर रीजन जो सारे के सारे मिनरल चाइना के यही से आते हैं ट्रांसपोरटेशन और सारी चीज़ें यही पही होती है तो इल्लीगली ऑक्ट कश्मीर को इल्लीगली ऑक्ट करके रखा है जो कि स्याचिं ग्लेशेर के पास है वहाँ पे रोड बनाई जो कि भारत डिस्प्यूटेड रीजन आप समझ रहे हो शजगाम वैली बेसिकली पाकिस्तान ने दिया था 1963 में चाइना को तो डिस्प्यूटेड आप यहाँ पे बनाई नहीं सकते कोई भी डिस्प्यूटेड रीजन में आप रोड कैसे बना सकते हो भाई सबसे पहले नेचर देसाई ने इसको पब्लिश किया था ट्विटर पे डाला था कि चाइना ने इसको जो है वो रोड बनाई यह फिर उसके बाद ओपन सोर सैटेलाइट सिस्टम से अभी यह दिखा कि यहाँ पे रोड बना ली गई लेटिनेंट जनरल शर्मा कहते है कि यह बहुत ही डेंजिरस से खतरनाक है और भारत को तुरंत इस पर प्रोटेस्ट करना चाहिए समझ रहे हो तो यह जी टू वन नाइन हाइवे है चाइना का जिंजियांग यह यहां तक जाता है इस कॉडिने तक और उसके बाद डिसेपियर हो जाता है यानि कि भारत का जो नौर्थ मोस्ट पॉइंट है जहां पर भी राजनात सिंग भी गए थे इंद्रा कॉल सियाचिंगे लेशर से उसके आगे 50 किलो मीटर तक यह रोड बनी हुई है और उसके बाद यह मौंटेंस में कहीं डिसेपियर हो जाता है आप समझ सकते हैं कि रोड का काम चाइना बहुत तेजी से कर रहा है यह देखिया यह और यह अभी रोड टुड़े का यह आइटिकल है बेसिकली अब अगस्त एक साल बाद आपको यह रोड पूरी की पूरी देखने को मिल गई तो जुलाई तक आपको कोई रोड यह देखिये जुलाई कोई रोड नहीं है अब उसके बाद तुरंत अगस्त में आप देखिए यह रोड आपको दिखती हुई तो बेसिकली यह एक साल के अंदर अंदर अब अभी तक यहां पर रोड नहीं बनाई गई लेकिन अब क्या हो गया कि चाइना एकदम से यह जो इंफ्रस्रक्टर है वो बनाता जा रहा है जवाब डर चाइना इस समय डरा हुआ है और यह हमको मानना चाहिए चाइना को पता गलवान क्लैशिस के बाद चाइना बहुत हेविली डिप्लाइमेंट कर रहा है जो इस्टर और वेस्टर सेक्टर है ठीक है सबसे बड़ी बात यह है कि जो रोड है वो ट्रांस का राकुरम ट्राक्ट में आती है हिस्टोरिकल यह कश्मीर का पार्ट तो कश्मीर भारत का पार्ट है ठीक है ना हमारे पास सारे रिकॉर्ड्स है 1905 का रिकॉर्ड 1917 का रिकॉर्ड 1923 का रिकॉर्ड जितने भी रिकॉर्ड मैप के रिकॉर्ड हमने दिये हैं या हमने पब्लिश किये हैं वो भारत का पार्ठी किया था तब भारत ने जो मैप निकाला था उसमें यह हमारा पार्ट था तो यह तो बहुत ही जादा खतरनाक इस्थिति आ गई है यह जो ट्रैक्ट है यह लगभग साड़े पांच हजार स्क्वाइर किलो मीटर का है और जैसा कि अबने बता कि 1947 में पाकिस्तान ने इसको कैप्चर किया था अब इसको बाद में चाइना को दे दिया था 1963 में जो बाइलेटरल एग्रीमेंट हुआ लेकिन भारत इसको रिकर्णाइज नहीं करता है इंडिया के डिफेंस बना लिए जमीन ले लिया कोई रोड बना लिया तो हमारी धर्ती पर आपने बनाए तो ये तो वाइलेशन हो गया तो हम तो लड़ बन जाएंगे इसके लिए ठीक है साथ ही साथ इस तरीके के इंफ्रस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट जो है वो मौंटेनियस रीजन के सिक्योर सिनारियो को थ्रेट करेगा वैसे ही आपको पता है सोनम वांग्चुग ने भी ये बोला था जब उन्होंने मार्च निकल उनको जाने नहीं दिया उन्होंने बताया था कि लड़ दाग पे तो दो तरफा हमला हुआ है एक तो जमीन आप इंडस्ट्रिलिस को दे रहे हो इस तरीके से लड़ाक का जो पूरा का पूरा रिजन है मतलब जो बॉर्डर एरिया उसमें बहुत सारा एरिया चाइना के पास समय चला गया है चाइना इल्लीगली उक्युपाई जा चरवाहे हमारे बहुत आगे तक चाहते थे अब वहां तक जान नहीं पा रहे है भारत क ग्रेटर मिलिटरी कोपरेशन से भी है क्योंकि चाइना हैवी डिप्लॉइमेंट कर रहा है पाकिस्तान गिलगिट बाल्टेस्तान 2021 में इन्हों ने एक रोड एनाउंस की अब अब ध्यान से सुनिएगा जो कि मुझाफराबाद जो कि पाकिस्तान उक्युपाइट कश्मीर की क्यापिटल है से मुस्ताक पास तक अब यह रोड जो है वो शजगाम वैली से कनेक्टेड है और चाइना भी शजगाम वैली से कनेक्टेड रोड जो है वो बता रहा है तो यानि कि यहां से यह जिंजियांग तक आसानी से आप इसको डाइवर्ट कर सकते हैं और यह शज सब्सक्राइब करना और भारत वैसे ही टू फ्रेंट वार की जो है वो मुहाने पर खड़ा हुआ है लेटिनेंट जेनरल बताते हैं कि जो चाइनीज रोड से शर्जगाम वैली पे अब इससे आसानी से मिनरल साथ ट्रांस्पोर्ट कर सकते चाइना यह सब पैसा बचाने के ल मेन एनर्जी सोर्स है चाइना का जो मेन एनर्जी वो यही से ही आते तो यूरैनियम आसानी से और जो की गिलगिट बाल्तिस्तान से यह माइन करते हैं पाकिस्तान का जो गिलगिट बाल्तिस्तान जो कि भारत का एरिया है वहां से यूरैनियम माइन किया जाता है सोचे माउ इकोलोजी की बात करते हैं बड़ चाइना में तो धडल्ले से इसका हनन हो रहा है और इसको आसानी से जिजियांग में ट्रांसफर कर दिया जागा इसलिए यह रोड बनाई गई है तो लगातार आप इसको देखते रहे क्योंकि यह रोड मिलिटरी के लिए भी यूज हो सकती है साथी साथ अगिल पास से यह रोड जो है वो जाती है जो कि एक डिस्प्यूटेट रीजन है है ना पास मतलब दो दर्रा क्या होता है दो पहाड़ों की बीच की जगां पहार को काट के जो रोड बनाई जाती है जो चीज़े जाती है तो हिस्टॉरिकली जो है यह कश्मी अगर चाइनीज मैप्स की बात करें, 1917, 1919, 1923, 1905, तो यह दिखाया है कि भारत का ही पाट रहा है, लेकिन इस समय यह चाइना जो है यहाँ पे कबजा करके बैठा हुआ है, तो जैसा कि हमने बताया कि यहाँ पे भारत का स्टैंड क्लियर है कि पूरा पीओ के हमारा है, भारत अपने स्टैंड क्लियर किया है, पाकिस्तान और चाइना ने एगरिमेंट साइन किया है, लेकिन भारत और चाइना ने इसा कोई एगरिमेंट साइन नहीं किया है, भारत और पाकिस्तान ने 1972 में शिबलाइम एगरिमेंट बॉर्डर के लिए साइन किया था, तो सब के एगर structure development कर रहा है खुश रहेए पर तेरे दिसे सिद्धान तकिनी ओतरी signing off